हाई अबरीवन वेलकम टेश्टडियाइस एपीजी चनल आज हम डिस्केशन करेंगे नेशनाल पेंशन स्कीम फॉद ट्रेडर्स एंड इसल्फ एंप्लाइड पर्शन्स सो यह जो है अभी नेशनल पेंशन स्कीम एक निकाला प्यम मौधिशाव ने सो यह ट्रेडर्स एंड इसल्फ एंप्लाइड पर्शन के लिए है इसका जो स्कीम का जो डिटेल से डिजिवलिटी है रिजिस्टेशन परसेस सब कुछ हम इसमें डिस्केशन करेंगे चलिए रिटेल ट्रेडर से इसल्फ एंप्लाइड परसन है उनके लिए है जिसका अन्वली टन्वोबर जो है नौट एक्सिदिंग था 1.5 कुछ जिसका अन्वली जो अन्वली पेशा इंकम है 1.5 कुछ से क्या है कम होगा तो उसी को ही यह पेंशन स्कीम में इसका जो एन्वल्मेंट है यह फ्री ऑफ कोस्ट है फॉर्द बेनिफिशर इसका जो एन्वल्मेंट है यह सेल्फ साटिफिकेशन है इसमें क्या करना है ना मिनिमम आश्योड पेंशन जो है 3000 मिलेगा जब इनका एज हो जाएगा जो बेनिफिशर है उसका एज हो जाएगा 60 यह उस टाम में इसको क्या है 3000 रुपिश मांथली पेंशन जैसा मिलेगा सो यह जो सेंट्रल गवर्मेंट का स्कीम है इसमें क्या है ना सेंट्रल गवर्मेंट जो है 50% सेयर करेगा एंड मांथली कंट्रमिशन जो है 50% वो कौन करेगा ना बेनिफिशर है करेगा ओके इसका एक आधर काड होना चाहिए और सेविंग बैंक होना चाहिए और क्या है नजन धन अएकाउंट जो पासभूग होना चाहिए और जो है बेनिफिशर जो है वो इनकॉम टेक्स पेर नहीं होना चाहिए बीशन है और क्या है नो टेम अ फ़ो एपिर अफज़न ऌक आए न conditioned altri यह एक और में डोगरीमें जो परक नड़ना उनन अफ यह ऊप इसमें नहीं होना चाहिए इसका सिगनिफिकेंट्स क्या है सिगनिफिकर्सक्ष यह है कि जो गवरंमेंट का जो ए में जो टार्गेट है 25 लाग सबस्क्राइब बार जो है वो 2019 एंड बीच के बीच में होना चाहिए और दो करोड कहां पर ना सब्सक्राइब बर ये 2023 लेकर 26 तर होना चाहिए ओके थैंक यू